हाय गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल। चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है वापस से। और आज हम एनालाइज करने वाले हैं रिटेलर्स के फेवरेट स्टॉक yes bank के क्वार्टरली रिजल्ट को। तो सबसे पहले yes bank के आसपास जो न्यूज़ चल रही है उसको समझ लेते हैं। yes bank का शेयर थर्टी रुपीज़ से सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड तक रैली कर चुका है, और वो भी दो तीन चार दिन में ही। इसके अंदर one point two billion dollars की इन्वेस्टमेंट की न्यूज़ आ रही है कि कोई फॉरेन फॉरेनर या कोई फॉरेन इन्वेस्टर है जो इसके अंदर one point two billion dollars inject करना चाहता है। तो अब ये एडिशनल कैपिटल जो रेस करना चाहते हैं ये इक्विटी इशू करके करेंगे। इक्विटी इशू करके करेंगे तो डाइल्यूशन होएगा आपका, तो आपका जो खुद का शेयर प्राइस है उस पर बहुत इंपैक्ट आएगा, पहली चीज़। सेकेंडली, अगर ये डाइल्यूट करके करते हैं या बिना डाइल्यूट करे भी करते हैं तो they need several approvals from R B I and SEBI. तो ये मुझे लगता है कि काफ़ी टाइम लगेगा इस काम को पूरा होने में। बट जो भी कहिए आप, पॉजिटिव सेंटिमेंट रहा है और शेयर ने बहुत अच्छी रैली दिखाई है। अभी जो रिजल्ट आए हैं उसके अंदर भी मिस्टर रवनीत गिल ने कोई नाम अनाउंस नहीं किया स्पेसिफिकली, और रिजल्ट्स बहुत ही ख़राब आए हैं। जो मेन चीज़ रही है उनकी बैलेंस शीट श्रिंक हुई है जो कि काफ़ी नेगेटिव है। और जो रवनीत गिल हैं उन्होंने खुद कहा है कि थर्टी वन थाउजेंड करोड़ की जो इनकी डबल बी रेटेड बुक है उसके अंदर ट्वेंटी फाइव परसेंट डिफ़ॉल्ट हो सकता है। तो हम कुछ की रेशियोज़ और कुछ की नंबर्स एनालाइज कर लेते हैं। हम इसको ईयर ऑन ईयर कंपेयर करेंगे। तो पहला हो जाता है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, यानी कि इनके पास कितनी कैपिटल है। तो ये घट के सिक्सटीन पॉइंट थ्री परसेंट पे आ गई सेवनटीन परसेंट से। बुक वैल्यू जो कंपनी के इसके शेयर की होती है ये आपका वन ज़ीरो नाइन रुपीज़ पे आ गया है, एक सौ अट्ठारह पॉइंट चार रुपीज़ होता था, one one eight point four rupees होता था ये। ग्रॉस एन पी ए जो कि मेरे को सबसे वरिंग फैक्टर लग रहा है इस समय, seven point three nine percent पे आ गया है, वन पॉइंट सिक्स परसेंट होता था। नेट एन पी ए भी राइज किया, जब ग्रॉस एन पी ए किया तो four point three five percent पे zero point eight four percent होता था। ये जो ग्रॉस एन पी ए और नेट एन पी ए के नंबर्स हैं, ऐसे नंबर्स आपको सिर्फ पब्लिक सेक्टर बैंक्स में देखने को मिलते थे जिनके अंदर डिफॉल्ट्स बहुत ज़्यादा होते थे। और आपने देखा उनकी क्या वैल्यूएशन है, वन टाइम्स बुक पे भी ट्रेड नहीं करते हैं वो शेयर्स। प्रोविजन कवरेज रेशियो जो है वो forty three point one percent पे आ गया है। प्रोविजंस बढ़ गए हैं, one three three six crore के हो गए हैं। नेट इंटरेस्ट इनकम जो है वो घट गई है, two one eight six crore पे आ गई है, two thousand one hundred eighty six crore पे आ गई, two thousand four hundred eighteen crore होती थी। और जो नॉन इंटरेस्ट इनकम है जो कि और भी बुरी तरह गिरी है, that is nine forty six crore now, it used to be one thousand four hundred seventy three crore. और जो अर्निंग पर शेयर है इसका कंपनी का, वो तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है खत्म ही हो गया है, पॉइंट फोर पे आ गया, फोर पॉइंट टू रुपीज़ होता था। तो आप देखोगे हर पैरामीटर पे रिजल्ट्स बहुत ही ख़राब हैं। स्पेकुलेशन ही चल रही है कि कोई फॉरेन इन्वेस्टर इसके अंदर आके पैसा डालेगा और उस चक्कर में इसका शेयर प्राइस रैली कर रहा है। हमारी अभी भी यही सलाह इन्वेस्टर्स को कि आप इससे दूर रहिए, इसमें क्लैरिटी आने दीजिए, किसी इन्वेस्टर को आगे आके पैसा डालने दीजिए। अगर ये डेढ़ सौ रुपये पे भी उस समय आपको मिलता है तो कोई बुराई नहीं है, आपको इसके अंदर क्लैरिटी होनी बहुत ज़रूरी है। रिजल्ट्स बहुत ख़राब हैं, अभी भी इनका काफ़ी एलोकेशन ऐसे एसेट्स में है जो डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं, इन्होंने खुद बोला है। I would suggest it's a complete avoid.
हमारी इसके अंदर कोई बाय रिकमेंडेशन है, सेल रिकमेंडेशन हम आपको ऐसे नहीं दे रहे हैं, बट ये जो कंपनी है इसमें जब तक क्लैरिटी नहीं आती, रिटेलर्स को स्पेशली हमारी यही सलाह रहेगी कि इसको अवॉइड करें। नया प्रमोटर आएगा जब इसके अंदर जो स्टेक उठाना चाह रहा है तो उसको भी काफ़ी गाइडलाइंस और काफ़ी कुछ देखना पड़ेगा। तो हम वेट करते हैं, नए प्रमोटर की अनाउंसमेंट आने दीजिए, नए प्रमोटर का नाम सामने आने दीजिए, उसके बाद इस शेयर में पैसा लगाएं। रिजल्ट्स आपके सामने हैं, शेयर पता नहीं प्राइस ऊपर जाएगा नीचे जाएगा क्या होगा। इतने ख़राब रिजल्ट्स अगर कोई और बैंक दे रहा होता तो आप उसको हाथ भी नहीं लगाते। तो प्लीज़ ध्यान में रखिए, फंडामेंटली बहुत बहुत डेटोरिएट हो चुकी है कंडीशन बैंक की। हमारी सलाह यही है कि आप अभी इसको अवॉइड करिए, वेट एंड वॉच सिचुएशन में हमारे, हम कहीं से भी नहीं कह रहे हैं फेल हो जाएगा या आगे इसके फंडिंग प्लान्स नहीं हो पाएंगे, बट क्लैरिटी आने दीजिए। जब प्रमोटर्स का ही स्टेक ख़त्म हो गया है और नया प्रमोटर आने वाला है तो पहले प्रमोटर को आने दीजिए। आपको इतनी जल्दी नहीं करनी चाहिए ऐसे बैंक्स में घुसने की, ऐसे कंपनीज में घुसने की। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और ये इन्फॉर्मेशन आपकी हेल्प करेगी अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेने में। अगर आपको कोई भी डाउट है इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग तो आप MoneyCraft को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आपकी हर तरीके से सहायता करी जाएगी। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप ग्रुप्स पे ताकि लोगों को पता रहे कि रिजल्ट्स क्या आए हैं। एक्चुअली हमने इसमें सिर्फ रिजल्ट्स एनालाइज करे हैं, हमने कोई एडिशनल इनपुट नहीं दिया है। और जुड़े रहिए चैनल के साथ आगे की वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद।